नमिश्कर बैरचा सिंग स्वागत करती हूँ आपका हमारे खास कारिक्रम आज के राशिफल में कहते हैं कि ग्रहों की चाल से हमारे भागे का रास्ता तै होता है ग्रह जहां जहां जाते हैं उसी तरह हम भी सुई की तरह नाचते रहते हैं अच्छे बुरे कर्म हमारे ग्रहों के कारण ही होते हैं ऐसे में लोगों के मन में ये जानने की उठ्सफ़ता होती है कि उनका आनी वाला दिन कैसा रहेगा यह चीजों में उन्हीं लाब मिलेगा और क्या काम करने से उन्हें हानी होगी उनकी इस गविधा को दूर करने के लि आर्थिक इस्तिती मस्बूध होगी। उपाए भगवान विश्णू की आराधना करे। विशिब राश्ची आवश्रिक्ता के अनुसार धन्ना मिलने से मन में हताशा के बादल छाएंगे, व्यापार में हानी हो सकती है, कोई मूलिवान वस्तु गुम हो सकती है। उपाए मीट और शराप का सेवन ना करे। मिथुन राश्ची आज आर्थिक स्तिती में सुधार होगा, राजनीतिक शेत्र में कारियों के बदले धन प्राप्थ होंगे, किसी प्रियजन से या पेक्षा से अधिक धन प्राप्थ हो सकता है। उपाए बिल्वपत्र पानी में डाल कर स्नान करे। करकराशी राजनीतिक शेत्र में कारियरत लोगों को मनचाहा धन प्राप्थ होगा, किसी व्यापारिक समस्या का समधान होने से रुका हुआ धन प्राप्थ होगा, नौकरी में अधिनस्त लापकारी सिद्ध होगा, उपाए आज छोटी इलाइची पानी में डाल कर स्नान क सिंग राशी, आज किसी पुराने कर्ज से मुक्ती बिलेगी, बाहन खरीदने के अभिलाशा पूरी हो सकती है, किसी प्रियजन से आर्थिक मदद मिल सकती है, उपाय, आज लाल पुष्प और गुड के बने पकवान से मंगल देव की पूजा करे कन्या राशी, आज व्यापार में आज की अपेक्षा व्याय अधिक होगा, भूमी, भवन, बाहन, इत्यादी खरीदने हे तु जा रहे हैं, तो अपने नाम की बजाए किसी परिजन के नाम से ले, उपाय, आज शुक्र देव का श्वेद पुष्प हातों में लेकर पूजन क रखें, उपाय, चंदन पानी में डाल कर स्नान करें, व्रिष्टिक राशी, आज आर्थिक पूजी निवेश आदी थोड़ी सावधानी पूर्वक करें, सगे भाई की सहायता आदी पर खर्च होने की संभाव ना है, पूर्व से रुके हुए कारे पूर्ण होने से होगा, उपाय, श्वेत कमल पानी में डाल कर स्नान करें, धनु राशी, आज कारी शेतर में धन की बच्चत की ओर अधिक ध्यान दें, आविश्यक खर्च बढ़ सकता है, संपत्ती संभंदी क्रेविक्रे के लिए ये समय शुब रहेगा, जल्दबाजी में कोई बड़ा न अंघर्च बढ़ सकता है, जमापूंजी धन अधिक खर्च हो सकता है, उपाय, आज किसी देवी स्थान में दीपक और देसी घी का दान करें, कुम्भ राशी, व्यापार में समय भद तरीके से कारी करें, अच्छी आमदनी नहीं होने के योग हैं, संपत्ती मिलने की बाध कोट कचहरी के माधियम से दूर होगी, उपाय, शनी मंत्र का 108 बार शिवजी के समक्ष बैट कर जाब करें, मीन राशी, आज व्यापार में धन की आय के साथ धन व्याय भी अधिक होने की संभावना रहेगी, आप घर उत्वा व्यापार स्थल पर धन खर्च कर सकते हैं, अ और तलब है कि राशेवल हमारे पूरे दिन के कारिकाल को बताता है, जिसे लोगों के मन से ये शन का दूर हो जाती है कि उनका आज का दिन कैसा जाएगा, खेर आज के राशेवल में बस इतना ही, देश दुनिया की तमाम खबरों की जानकारी के लिए देखते रहें